पहले अगर हमें शॉपिंग करना होता था तो हम लोग क्या करते थे? हम लोग क्या करते थे? हम लोग जाते थे बैंक, बैंक में जाके फॉर्म भरते थे, उसके बाद वहाँ जाके लाइन में लग जाते थे और जब हमारी बारी आती थी तो हमें पैसे मिल जाते थे और फिर हम जाके उस पैसे से शॉपिंग कर पाते थे। उसके बाद क्या हुआ, जब बैंक में भीड़ बढ़ने लगी तो बैंक ने क्या किया कि बाहर पैसे वाली मशीन लगा दी। अब पैसे वाली मशीन लगा दी तो जो अकाउंट होल्डर्स थे उनको एक कार्ड इशू होने लगा जो Debit Card था। उस कार्ड को यूज़ करके जो अकाउंट होल्डर्स थे वो 24 घंटे जाके एटीएम मशीन से पैसे निकाल सकते थे, जो कि अभी भी चल रहा है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हुआ क्या कि पीओएस मशीन आ गया। अब क्या था कि आपको पैसे निकालने तक की ज़रूरत नहीं है, आप जाके पीओएस पे कार्ड स्वाइप करके आप पेमेंट कर सकते हैं। उसके अलावा क्या है कि आपको ई कॉमर्स का आ गया ज़माना, आप जाके उसी कार्ड का डिटेल आप ऑनलाइन जो ई कॉमर्स वेबसाइट्स हैं वहाँ पे डिटेल डाल के वहाँ भी पेमेंट कर सकते हैं। मतलब कार्ड से आप बहुत कुछ कर सकते हैं। इसका मतलब है कि उस कार्ड में बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि अगर किसी के हाथ लग जाए तो वो भी आपके अकाउंट से पेमेंट कर सकता है, मतलब आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। इसीलिए आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपके कार्ड में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती हैं, सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होती है जिसको आप बचा कर रखें। इस वीडियो में हम इसके बारे में बात करने जा रहे हैं। इसके अलावा जो इससे मिलता जुलता एक और कार्ड आता है Credit Card, जिसके बारे में हमने अपने पिछले वीडियो में बात की थी। दोनों देखने में एक जैसे लगते हैं, Debit Card और Credit Card. क्या होता है, दोनों के काम करने का तरीका सेम होता है, मतलब कि आप दोनों से एटीएम से पैसे निकाल सकते हैं, पीओएस पे पेमेंट कर सकते हैं और ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हैं। ये दोनों कार्ड से आप कर सकते हैं, बट दोनों कार्ड में एक वाइटल डिफरेंस होता है। वो डिफरेंस होता है कि Debit Card में आप अपने पैसे खर्च कर रहे होते हैं, पर Credit Card में क्या होता है, बैंक आपके बिहाफ में पेमेंट कर रहा होता है, जो पैसे आपको बाद में चुकाने पड़ते हैं। तो क्या है कि इस वीडियो में जो हम बात करेंगे वो Debit Card और Credit Card दोनों से रिलेटेड होगा, मतलब वो स्पेसिफिकेशन जनरली दोनों में होता है। तो हम इस वीडियो में उसके बारे में बात करेंगे। अगर आपको वीडियो का टॉपिक पसंद आए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। जब हम लोग कार्ड के बारे में बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम लोग ये बात करेंगे कि हम कैसे पहचानेंगे कि वो किस बैंक का कार्ड है। मतलब उसमें बैंक का कुछ ना कुछ पहचान उसमें होता है। जैसे कि बैंक्स क्या करते हैं, कुछ बैंक्स अपना नाम उसमें डायरेक्टली लिख देते हैं, जिनका Debit Card होता है उसमें नाम लिख देते हैं या Credit Card में भी नाम लिख देते हैं। उसके अलावा क्या होता है, अगर नाम नहीं होता है तो बैंक अपना लोगो डाल देता है जो जनरली सामने साइड में होता है, जिसको देख के आप पहचान सकते हैं। अगर आपके पास बहुत सारे घर में कार्ड हैं या आपके पर्सनल बहुत सारे कार्ड हैं तो आप दूर से ही देख के आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये किस बैंक का है। इसके अलावा क्या होता है, इसमें दूसरा पहचान पत्र होता है, वो होता है कि आपका कौन सा पेमेंट नेटवर्क आपका कार्ड यूज़ कर रहा है, मतलब आपके बैंक का टाई अप किस पेमेंट नेटवर्क के साथ है। तो आपने अपने कार्ड में एक और चीज़ देखा होगा, उसमें या तो वीज़ा या MasterCard या रुपे लिखा होता है। इसका मतलब ये होता है कि उस पेमेंट नेटवर्क का यूज़ करके आपका जो दोनों बैंक होता है, आपका बैंक और जो आपका जो मर्चेंट है जहाँ से आप ख़रीदारी कर रहे हैं उसके बैंक, उस दोनों के बीच में कम्युनिकेशन उस नेटवर्क के थ्रू होता है। इसके बारे में हम लोग डिटेल में अगले वीडियो में बात करेंगे।
उसके बाद क्या होता है, तीसरा पहचान पत्र। तीसरा पहचान पत्र होता है कि ये कार्ड किसका है। तो कार्ड पे क्या होता है कि जो उसका यूज़र है, जिसके नाम से इशू होता है कार्ड, उसका नाम कार्ड पे लिखा होता है। जैसे कि अगर मेरा नाम होगा तो उसमें इमरान नसीम नाम लिखा होगा। बहुत बार क्या होता है कि जब आप इंस्टेंट कार्ड इशू कराते हैं, जो आपका इंस्टेंट अकाउंट खुलता है, तो उस समय क्या होता है कि आपके कार्ड पे नाम नहीं होता है। तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, आप बैंक को रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो आपको नया कार्ड इशू कर देंगे जिसमें आपके पास नाम होता है। इसके अलावा क्या होता है कि कार्ड के ऊपर एक और पहचान होता है, मतलब कि वो कार्ड किस टाइप का है। अब होता यह है कि बैंक के कस्टमर्स होते हैं, वो बहुत तरह के कस्टमर्स होते हैं। बहुत सारे उसमें स्टूडेंट्स होते हैं, बहुत सारे उसमें जॉब वाले जॉब प्रोफेशनल्स होते हैं, बहुत सारे उसमें बिजनेसमैन होते हैं। तो अलग-अलग कैटेगरी के उसमें क्या होते हैं, आपके बैंक के अकाउंट होल्डर्स होते हैं। तो बैंक क्या होता है, जब कार्ड इशू करता है तो वो अलग-अलग तरह का कार्ड बनाता है। हर कार्ड में क्या होता है, हर कार्ड का अपना एनुअल चार्ज होता है, फीस होता है, उस पर अलग-अलग ऑफर आता है। तो जो कार्ड जिसके लिए सूटेबल होता है उस तरह का कार्ड उसको दिया जाता है, या वो उस तरह का कार्ड मांग सकता है बैंक से। जैसे आपने कार्ड पे देखा होगा, कार्ड पे लिखा होता है प्लेटिनम कार्ड है, टिटेनियम कार्ड है, जेट प्रिविलेज कार्ड है। तो क्या होता है कि आपको उस तरह का कार्ड दिया जाता है जो आपके लिए सूटेबल हो, या आप कुछ आस्क कर सकते हैं। लेकिन इससे एक इंपॉर्टेंट चीज़ और पता चलती है कि जब भी आपको कार्ड इशू हो रहा है तो आपको जाके उसका टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ना चाहिए। उससे आपको ये पता चलता है कि आपके कार्ड में क्या-क्या फीचर्स हैं और आपको क्या-क्या चार्ज लगने जा रहे हैं। वो कार्ड टाइप से डिसाइड होता है। कार्ड के ऊपर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, वो होती है card number. आपने कार्ड के फ्रंट साइड में देखा होगा कि एक नंबर होता है। वो क्या होता है कि 14 से 19 डिजिट का एक नंबर होता है और उसको देख के आपका क्या है कि आप कौन से Card Network का कार्ड यूज़ करते हैं और किस बैंक का है, उसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है। इसलिए कहा जाता है कि जो आपका कार्ड का नंबर है और expiry किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। अगर वो दोनों किसी के हाथ लग जाता है तो आपके साथ ऑनलाइन फ्रॉड हो सकता है। कार्ड के ऊपर जो पहला छः डिजिट होता है उसको हम लोग कहते हैं बैंक आइडेंटिफिकेशन नंबर। होता यह है कि जो कार्ड नेटवर्क्स होते हैं, ये जो दुनिया के सारे बैंक्स हैं उनको कुछ नंबर असाइन किए हुए हैं, वो ये नंबर होता है। तो उसको देख के पता किया जा सकता है कि वो कौन से नेटवर्क का आपका कार्ड है और वो किस बैंक का कार्ड है। वो सिर्फ छः डिजिट देख के पता चल सकता है। तो अगर आप स्टार्टिंग देखेंगे कार्ड का, अगर पहला डिजिट है तो वो बताता है कि कौन सा Card Network है। मतलब अगर वो थ्री है तो वो अमेरिकन एक्सप्रेस होगा, अगर वो फोर है तो वीज़ा होगा, अगर फाइव है तो MasterCard होगा, अगर सिक्स है तो RuPay Card होगा। इसके अलावा क्या है कि जो सेवन डिजिट से फिफ्टीन डिजिट तक जो होता है वो एक प्राइमरी अकाउंट नंबर होता है। इसमें क्या होता है कि जब भी आप कोई भी कार्ड इशू कराते हैं तो बैंक क्या करता है कि जो आपके अकाउंट होल्डर को एक आपको अकाउंट नंबर असाइन करता है, प्राइमरी अकाउंट नंबर, ये वो अकाउंट नंबर होता है। तो आपने देखा होगा कि जब भी आपका कोई स्टेटमेंट आता है बैंक से रिलेटेड तो आपका ये जो नंबर होता है ये आपको एक्स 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 करके आता है। होता यह है कि ये काफ़ी सेंसिटिव डेटा होता है, इसलिए इसको बैंक हाइड करके रखती है। तो आपका जो इनिशियल आपको बैंक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है ये आपको स्टेटमेंट पे दिखेगा, बट ये आपको हिडन होगा।
इसके अलावा क्या होता है, जो आखिरी डिजिट होता है, जो सिक्सटीन्थ डिजिट होता है, वो चेक डिजिट होता है। तो वो क्या होता है कि ये जो आपको पूरा बनता है जो 15 डिजिट का, उसको मिला के एक एल्गोरिथम लगाई जाती है जिसको हम लुन एल्गोरिथम कहते हैं। इस एल्गोरिथम को लगा के एक डिजिट निकलता है लास्ट में, वो आपका सिक्सटीन्थ डिजिट होता है। अब इसका यूज़ ये होता है कि जब आप ऑनलाइन पेमेंट के लिए कार्ड का नंबर डालते हैं तो नंबर डालने के बाद आपका पोर्टल जो है वो भी इस एल्गोरिथम को लगाता है। अगर वो उसका जो सिक्स, उसका जो आपका रिजल्ट आया और आप जो लास्ट डिजिट डाल रहे हैं अगर वो मैच कर जाता है तो वो समझता है कि card number सही है। अगर मैच नहीं करता है तो वो आपको पॉपअप दे देता है, वो आपको बता देता है कि आपने गलत card number डाल दिया है। इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद क्या होता है कि अगर आपने कार्ड को क्लोजली देखा होगा तो कार्ड के बैक साइड में एक मोटा सा क्या होता है, ब्लैक कलर का या आपको ग्रे कलर का लाइन होता है। वो क्या होता है, उसको आप Magnetic Strip कहते हैं। उसमें क्या होता है कि कार्ड का सारा इन्फॉर्मेशन होता है। तो जब आप पेमेंट करने जाते हैं तो जब आप कार्ड स्वाइप करते हैं तो वो स्ट्रिप स्वाइप होती है और स्ट्रिप स्वाइप होने के बाद वहाँ आप पेमेंट कर पाते हैं। तो क्या होता है कि इसके साथ एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम ये थी कि इसका Cloning होने लगा था। मतलब क्या था कि अगर कुछ ऐसी मशीनें आती हैं तो अगर कोई बंदा चाहे तो आपके कार्ड को स्वाइप करके उसको क्लोन कर सकता था। हो ये रहा था कि लोग जैसे रेस्टोरेंट में पेमेंट करने जाते थे या फिर अगर पेट्रोल पंप पे पेमेंट करने गए तो होता ये था कि वो डिस्टेंस पे पेमेंट का होता था तो बंदा कार्ड लेके चला जाता था और वो जाके एक मशीन पे जाके उसको स्वाइप कर देता था। तो वो मशीन क्या करती थी, कार्ड का इन्फॉर्मेशन कैप्चर कर लेती थी। और फिर क्या होता था कि आपका इन्फॉर्मेशन यूज़ करके एक डुप्लीकेट कार्ड बनाया जाता था जिसको Cloning कहते हैं। वो जो डुप्लीकेट कार्ड बनता था उससे क्या होता था कि आपके अकाउंट से पेमेंट हो जाता था, मतलब आपके साथ पैसे का फ्रॉड हो जाता था। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आया EMV chip. अब इसमें क्या है कि अगर आपने नए कार्ड देखे होंगे तो नए कार्ड में क्या हो रहा था कि आपको सामने में एक स्क्वायर कलर का मेटालिक स्टिक आपको दिखता है। वो क्या करता है, वो भी आपके सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को स्टोर करता है। बट इसको क्लोन करना उतना आसान नहीं है जितना आसान आपका Magnetic Strip को होता है जो क्लोन हो जाता है। तो इसमें क्या हुआ कि इस इसको यूज़ करके आप क्या है कि आप एटीएम से पैसे भी निकाल सकते हैं और क्या है कि उस आप जाके आप पीओएस पे पेमेंट भी कर सकते हैं। तो क्या हुआ कि इसके आने के बाद जो Cloning के इंस्टांसेस है काफ़ी कम हो गए हैं। तो जितने नए कार्ड अब बन रहे हैं वो ऐसे ही बन रहे हैं। कार्ड में क्या होता है कि एक एडिशनल सिक्योरिटी की चीज़ होती है जिसको हम लोग CVV कहते हैं। वो कार्ड के पीछे साइड में होता है। अगर आपने ऑनलाइन पेमेंट किया होगा तो आपको इसके बारे में जानकारी होगा। आपसे कहा जाता है कि आपको CVV भी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। जनरली क्या होता है कि वीज़ा, MasterCard या रुपए में ये तीन डिजिट का होता है और एमएक्स में यानी अमेरिकन एक्सप्रेस में ये चार डिजिट का होता है। CVV के अलावा क्या होता है कि कार्ड के ऊपर एक वैलिडिटी डेट होता है। अगर आपने कार्ड को क्लोजली देखा होगा तो आपने कार्ड में expiry डेट तो देखा ही होगा, वो तो हर कार्ड में होता है। उसके अलावा क्या होता है कि बहुत सारे कार्ड में इशूइंग डेट भी होता है जो बताता है कि कार्ड कब इशू हुआ है। तो जब आप ऑनलाइन पेमेंट करने जाते हैं तो आपसे पूछा जाता है कि कार्ड की expiry कब की है।
उससे क्या होता है कि जो पोर्टल है जहाँ पे आप पेमेंट कर पा रहे हैं उसको पता चलता है कि आपका कार्ड एक्सपायर्ड है या अभी आपका कार्ड वैलिड है। उसके बाद क्या होता है कि अगर आपके कार्ड की expiry आती है तो बैंक क्या करते हैं, वो एक्सपायर करने से पहले आपको दूसरा कार्ड समय पे भेज देते हैं। इसलिए कहा जाता है कि हमेशा जो भी आपका बैंक है वहाँ पे आपका अपडेटेड एड्रेस होना चाहिए, ताकि आपका जो भी कार्ड है या कुछ ऐसा बैंकिंग इन्फॉर्मेशन है तो एक्सपायर करने से पहले कार्ड का उसके बारे में इंफॉर्मेशन या नया कार्ड आपको समय पे वो अपने एड्रेस पे भेज देते हैं। उसके अलावा क्या है कि आजकल बहुत सारे ऐसे कार्ड आ रहे हैं जिस कार्ड को यूज़ करके आप Contactless Payment कर सकते हैं। आपने अगर कार्ड को देखा होगा तो बहुत सारे कार्ड पे क्या होता है, वाईफाई टाइप का आपको सिंबल बना होता है। वो, वो क्या होता है, Contactless icon होता है। उसका मतलब होता है कि वो कार्ड से Contactless Payment हो सकता है। उसमें क्या होता है कि आप पीओएस पे जाते हैं, पीओएस पे जाके आपको जाके पिन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और डायरेक्टली आप जैसे आप जाके अपने कार्ड को टैप करते हैं आपका पेमेंट हो जाता है। इसका एक रिस्ट्रिक्शन होता है कि आप 2000 से ज़्यादा अगर बिल होती है तो आप इस फीचर को यूज़ नहीं कर सकते हैं। अगर 2000 से ज़्यादा बिल है तो आपको पिन डालना पड़ जाता है, अगर उससे कम है तो आप सिर्फ टैप करके पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, इस पे हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसमें हमने डिटेल से इसको समझाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा क्या है कि कार्ड के बैक साइड में आपने देखा होगा कि एक सिग्नेचर पैनल होता है। ये एक सबसे कम यूज़ होने वाला फीचर है कार्ड का। पहले क्या होता था, ये बहुत ज़्यादा यूज़ होता था। जब हम लोग कॉलेज के टाइम में थे और हम लोग का जो स्टूडेंट अकाउंट खुला था तो उस समय क्या था कि उस समय आपको मैंडेटरी होता था, ज़रूरी होता था कि आपके कार्ड के बैक साइड में आप साइन करते थे। तो इसका यूज़ ये था कि जब आप पेमेंट करने जाते हैं तो अगर सामने वाले को आप पे शक होता है कि आपका कार्ड है कि नहीं तो आपसे सिग्नेचर करा के चेक कर लेता है। तो उस समय क्या था कि कार्ड का उतना ज़्यादा चलन नहीं था। अब क्या है कि कार्ड लगभग हर आदमी के पास है, तब उतना ज़्यादा अब इस चीज़ को कोई तवज्जो नहीं देता, इस चीज़ को, फीचर को यूज़ नहीं करता है। उसके अलावा क्या होता है कि बहुत सारे कार्ड पे क्या होता है कि होलोग्राम बना होता है, तो जब कार्ड की कोई कॉपी बनाता है, Cloning करता है, तो वो होलोग्राम को कॉपी नहीं कर पाता है। तो बहुत बार क्या होता है कि उसको देख के पहचाना जाता है कि वो कार्ड जेन्युइन है कि नहीं। बट ये क्या है कि बहुत कॉमन नहीं है, बहुत कम बैंक्स बनाते हैं, इसलिए जो भी बिजनेसेस जो हैं जो कार्ड का पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं वो भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। इसके अलावा क्या होता है कि जो बैंक का डिटेल्स है वो भी बहुत सारे कार्ड पे होता है। होता है कि बहुत सारे बैंक्स क्या करते हैं, कार्ड पे जो अपना कस्टमर केयर नंबर दे देते हैं कि मान लिया गया अगर कार्ड में किसी तरह की प्रॉब्लम कार्ड होल्डर को आती है तो वो बैंक से डायरेक्टली बात करके उसको रिजॉल्व कर सकता है। उसके अलावा बहुत सारे बैंक ऐसा भी करते हैं कि कार्ड के ऊपर अपना छोटे में अपना एड्रेस भी लिख देते हैं। उसका ये मतलब होता है कि मान लिया किसी का कार्ड अगर लॉस्ट हो जाता है और किसी को मिलता है तो वो बैंक के एड्रेस पे भेज सकता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं जो कार्ड पे होती हैं। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। मैं उम्मीद करता हूँ कि कार्ड से रिलेटेड जितनी सारी चीज़ें होती हैं वो मैंने आपको बताई होंगी। अगर मैंने उसमें से कुछ मिस कर दिया होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।